जय हिंद फ्रेंड्स, आज हम लोग कवर करेंगे आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs। जो भी हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, और Telegram channel को भी ज्वाइन करें। वहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कंटेंट जो है वो आपको मिल, मिलेंगे, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन लेते हैं। लेक रोटोरा अभी न्यूज़ में था, तो कहाँ पे लोकेटेड है ये? ये लोकेटेड है आपका न्यूजीलैंड में। कहाँ पे है? न्यूजीलैंड। ये लेक न्यूज़ में क्यों था? ये इसलिए था कि अभी जो है यहाँ पे पता चला है कि हाइड्रोथर्मल सिस्टम है इस लेक के अंदर, ठीक है, इसलिए यहाँ पे डॉर्मेंट वॉल्केनो है, आ, तो इसीलिए ये न्यूज़ में था, ठीक है। अभी बात है न्यूजीलैंड की, तो न्यूजीलैंड के अभी पीएम कौन है, करंट पीएम? ये हैं क्रिस्टोफर, क्रिस्टोफर नाम आप लोग नोट करेगा, ये पूछा जाता है, क्रिस्टोफर लक्सोन, ठीक है, क्रिस्टोफर लक्सोन। थोड़ा मैप में न्यूजीलैंड को हम लोग देखते हैं और समझते हैं। तो यहाँ की राजधानी कहाँ पे है? यहाँ की राजधानी है वेलिंगटन। कहाँ पे है? वेलिंगटन। ये देखिए यहाँ पे साउथर्न एल्प्स पर्वतमाला है, ये भी आपको याद रखना है। यहाँ पे जो है कुक स्टेट है, ठीक है, ये भी पूछा जाता है कुक स्टेट कहाँ पे है, किसको इसको कनेक्ट करता है, ठीक है। इधर जो है वह साउथ पैसिफिक ओशियन है, इधर तस्मान सी है, आपको ये सब एकदम याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अक्सर ये सब पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, तो ठीक है। और यहाँ पे जो है वह हरोका गल्फ है यहाँ पे, और लेक वाकाटिपू है यहाँ पे, लेक टीना टी अनाऊ है यहाँ पे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लेक मैंने बता दिया जो आपके एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं। What is the primary focus of the gamma ray astronomy PEV energy phase 3? तो ग्रैप्स जो कहते हैं, इसका शॉर्ट फॉर्म क्या है? ग्रैप, ग्रैप्स 3 प्रोजेक्ट। तो अभी ये न्यूज़ में था, तो इसका प्राइमरी फोकस क्या है? ये है to study the cosmic rays. क्या है इसका primary focus? To study the cosmic rays. ये जो ग्रैप्स 3 एक्सपेरिमेंट है ये कहाँ पे, आ, सिचुएटेड है? ये, ये है ऊटी। ऊटी तमिलनाडु में एक जगह हिल स्टेशन है, वहाँ पे ये सिचुएटेड, सिचुएटेड है। और ये किसके द्वारा ऑपरेट किया जाता है? ये ऑपरेट किया जाता है Tata Institute of Fundamental Research, ठीक है, Tata Institute of Fundamental Research. इसका हेड ऑफिस कहाँ पे है, इंस्टीट्यूट कहाँ पे है? ये मुंबई में है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपसे अक्सर पूछा जाता है ग्रैप्स 3 है क्या। रिसेंटली जो है which state cabinet approved uniform civil code, ठीक है, तो यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है आ, कौन सा स्टेट अभी इसको अडॉप्ट करने जा रहा है? तो ये जो है वह है उत्तराखंड। क्या है इसका आंसर? उत्तराखंड। यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी, उन्होंने आ, अभी इन्फॉर्म किया है कि ये जो है वह यहाँ पे आ, लागू होने जा रहा है उत्तराखंड में, ठीक है। ये यूसीसी बिल जो है अगर, अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन में देखें तो कौन से आर्टिकल में मेंशन है? आर्टिकल 44 में। यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है आर्टिकल 44 में है। ये सिविल कोड किस चीज़ से रिलेटेड होता है? ये आपका होता है मैरिज से, डाइवोर्स से, ये सबसे रिलेटेड ये एक्ट होता है। अब इसमें जो है वह कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आप थोड़ा ध्यान रख सकते हैं। जैसे इसमें अंदर जो है वह पोलीगामी को बैन किया गया है, चाइल्ड मैरिज को बैन किया गया है, ठीक है, डाइवोर्स के लिए एक रूल बनाया गया है। तो ये सारी चीज़ें जो है वह इसमें मेंशन्ड है, तो इसलिए आपको ये ध्यान रखना है। थोड़ा सा मैप में हम लोग देखते हैं उत्तराखंड। उत्तराखंड में कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं, जैसे गोविंद नेशनल पार्क है यहाँ पे, राजाजी नेशनल पार्क हरिद्वार में है, केदारनाथ सेंचुरी है यहाँ पे, valley of flower national park, Nanda Devi national park, Jim Corbett national park ये है आपका नैनीताल के पास, एस्कॉट सेंचुरी है, ठीक है, और भगीरथी और अलकनंदा रिवर जो है यहीं पे देवप्रयाग में आकर मिलती है और यहाँ से जो है वह गंगा इसका नाम होता है, तो ये आपको याद रखना है। वर्ल्ड बेस्ट डिक्टेटर, अब इनका नाम है नाइब बुकेले, अभी जो है वह कहाँ के इलेक्शन प्रेसिडेंट बने हैं, फिर से फिर से वो इलेक्ट हुए हैं यहाँ पे, तो अल साल्वाडोर, अल साल्वाडोर ये डिक्टेटर हैं, सेकंड टर्म इनको मिला है और इलेक्शंस में, और ये जो है वह अल साल्वाडोर के प्रेसिडेंट हैं, ठीक है, तो आपको याद रखना है, ठीक है, यहाँ पे इलेक्शन हुआ है तो इसलिए न्यूज़ में था, आपको ये याद रखना है, क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। डीआरडीओ जो है वह successfully tested high speed expendable aerial target, तो अभी जो है वह डीआरडीओ ने एक सक्सेसफुली टेस्ट किया है, क्या नाम उसका नाम क्या है, अभ्यास। यह है क्या, यह है high speed expendable aerial target है इसका नाम है, ठीक है, तो अभ्यास आपको याद रखना है कि है ये है क्या, ये ये देखिए अभ्यास, ठीक है। Country's first digital national museum कहाँ पे अभी इनोग्रेट होने वाला है, इसका फाउंडेशन स्टोन अभी रखा गया है हैदराबाद में, ठीक है, हैदराबाद, हैदराबाद किसकी राजधानी है, तेलंगाना की राजधानी है। और तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं, रेवंता रेड्डी, वो कांग्रेस पार्टी के हैं, ठीक है। अभी रिसेंटली इलेक्शन हुआ था तो वहाँ पे नई सरकार बनी है। तेलंगाना कब बना था, तेलंगाना जो है नया स्टेट बना था 2014 में, ठीक है। International safer internet day 2024 कब ऑब्जर्व किया जाता है, कब मनाया जाता है ये, ये मनाया गया है कल सिक्स फरवरी को। कब मनाया गया है, सिक्स फरवरी को। तो दोस्तों आज का Current Affairs यहीं पे समाप्त होता है। मेरा टारगेट होता है कि आपका, आपको जो है बहुत ही कम समय में काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको दे सकूं। आपको जो है वह एक घंटा दो घंटा देने की ज़रूरत नहीं है Current Affairs के लिए। बस जो है मैं जो पढ़ा रहा हूं आप पढ़िए, मैं गारंटी देता हूं कि आपका स्कोर जो है जीएस में डेफिनेटली इंप्रूव होगा, डेफिनेटली आपका इंप्रूव होगा, ठीक है। फोर्टी फोर्टी फाइव तो बहुत ईजिली आप स्कोर करेंगे भाई, ठीक है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। चलिए कल हम लोग फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।